तो हेलो गाईज, वेलकम टूम मैं यूटूब चैनल, स्वागत है आपका 9DS आर्मी में क्याल चला आप सभी को अमीद आप लोग अच्छी होंगे तो गाईज की वीडियो काफी जाद आपके लिए इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसे मैंने आपको बताया था कि Best sensitivity setting for gyro players ठीक है Best sensitivity setting बताई थी आपको मतलब वह बहुत जादा लोगों को पसंद आई है ठीक है उसके बाद आज मैं आपको बताऊंगा PUBG Mobile Lite के अंदर जो non gyro players है ठीक है यह मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बहुत जल्द बताने वाला हूँ non gyro player की settings ठीक है sensitivity settings तो आज मैं आपको इस वीडियो में वही बताने वाला हूँ जिसे बाई काफी ज़्यादा आपको बैनी भी टोगा उसे ठीक है अगर आप non gyro player हो तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप भी दोस्तों free में BC free में winner पास ये चीजे मतलब लेना चाहते हो ना तो वाइस वीडियो को पूरा end तक देख लेना एक चीज और बताऊंगा चोटी सी उसको जरूर देख कर जाना ठीक है तो गाई उसके लिए सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन रिस अप्लिकेशन को इंस्ट्रॉल करना होगा काफी न्यूव एप्लिकेशन है ठीक है यहाँ पर आने के बाद अपना mobile नंबर डाल दीज घर पर बैठे हो तो बैए ऐसी अप्लिकेशन तो काफी ज़्यादा ट्रेंडिंग में और यह अप्लिकेशन तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ना कुछ एड मन्यों गरा करके दिखा देता हूं तो फिफ्टी रुपीज यहाँ पर मैंने एड किये टीका एड किये जैसे मैं य यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसे अभी खेल कर आपको दिखा देता हूं तो यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया और गेम जैसे स्टार्ट होगा तो कुछ ऐसा इंट्रफेस आया तो पहली बार खेल रहा हूं तो थोड़ा देख रहे हैं आप मतलब आप प्रक्टिस करोग यहाँ पर ऐसा कि और उसके बाद आप सिंपली से अर्निंग अपने विड्रो भी कर सकते हो इसमें एक और ओप्सन आपको देखने को मिलता है जो कि यह रैफर एंड अर्न का मतलब आप अपने दोस्त को रैफर करिए ठीका और वो जैसे इंस्टॉल करेंगा अप्लिकेशन तो गाइज अब मैं आपको बता देता हूं पब्जी मोबाइल लाइट के अंदर जो नोन जायरो प्लेयर से हैं उनकी सेंस्टिविटी सेटिंग आखिर क्या होगी और वो दोस्तों मतलब बहुत ही उपी खेल सकते हैं अगर आप नोन जायरो प्लेयर हो बस फरक इतना रहे स्क्रीन भी बहुत ज्यादा मैटर करती है अगर आप अच्छे से ज्यादा मनलब एक और टिप में आपको देना चाहूंगा से पहले अगर आप बहुत अच्छी रिकोईल करना चाहते हैं अपने थम से अगर नोन जायरो तो भाई पाउडर यूज करो मनलब पाउडर यू क्यों आ रहा हो तो आप अच्छे से रिकोईल कंट्रोल हो गया रहा कर पाऊगे अब मैं आपको स्क्रीन शोट दिखा देता हूँ कि कौन सी वो सेंस्टिविटी सेटिंग है जो की बैस्ट रहेगी आपके निर तो यहाँ पर आप सिंपिली देख सकते हो ठीक है यह एडिय रैड डोट 3X 6X तो यह आप इतनी रखिए ठीक है बाकी जैरो का इसमें कोई काम नहीं है जो सबसे उपर वाली दो होती है ठीक है पैरेशूटर वह वाली वह आप दोस्तों 120 या फिर अपने हिसाब से रख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है वह आप पर डिपैंट करता है कि आ समूद आपकी स्क्रीन है ठीक है तो यह थोड़ा बहुत मैटर करता है तो यह सेंस्टिविटी सेटिंग मैंने दिये काफी काम आएगे आपके ठीक है तो फिला इसको यूज करिए और मेरे को बताए कैसी है बाकी जैरो स्कोप अगर आप यूज करते हो तो जैरो स्कोप से देख लिए लिंक मैंने उसका डिस्क्रीप्शन में दे रखाया जायरो स्कोप वालो गे लिए ठीक है यह सिंपली थी विदाउट नोन जायरो पलेट के लिए और भी कोई अगर वीडियो चाहते हो तो आप सिंपली कमेंट कर सकते हो तो फिला इसटों में इतना ही मुझे अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोट्विकेशन कौन कर लेना ताकि फिल्चर में भी आप सबीको इसी पर करके वीडियो तो नोट्विकेशन डेली मिल सके तो मिलते हैं दोस्तों एक और इंटरस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए जैं हिंद फिर मिलेंगे वंदे मातरम